हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं हूं आपका अपना निजी सलाहकार AmitRajSharma और आप देख रहे हो YouTheReal. आज की वीडियो का श्रेय जाता है श्रीमान महेश सोनी जी को। श्रीमान सोनी जी ने कमेंट सेक्शन में लिखा है, aditya birla sun life insurance के child's future assured plan की डिटेल को ये जानना चाहते हैं। इतना क्लियर लिखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और आगे बढ़ने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है, अगर आप चाहते हैं कि चैनल पे हर एक वीडियो आप ही के प्रश्नों के अनुसार आए तो उसके लिए आपको सिर्फ वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन कर लेना है और कमेंट सेक्शन में बताना है कि अगले किस टॉपिक पे आप वीडियो चाहते हैं। तो आइए अब बिना समय गवाए aditya birla sun life insurance company limited के child's future assured plan को समझते हैं। ये plan non linked non participating life insurance policy है। नॉन लिंक्ड का मतलब होता है कि आप जो प्रीमियम पे करते हैं कंपनी उसको इक्विटी मार्केट में इन्वेस्ट नहीं करती है, तो उससे आपको रिस्क नहीं रहता है। अब क्योंकि ये नॉन पार्टिसिपेटिंग प्लान है तो जीरो रिस्क है यहाँ पे। क्यों? क्योंकि जो भी रिटर्न होगा वो आपको गारंटेड मिलेगा। जब आप ये प्लान लेंगे आपको पहले से ही पता होगा कि किस साल कितना रिटर्न आपको मिलना है और Life Insurance कवर इसमें आपको मिल ही रहा है। ये प्लान तीन अलग-अलग ऑप्शन में आता है जिसमें से आप एक ही ऑप्शन अवेल कर सकते हैं, ले सकते हैं, ठीक है। पहला है एजुकेशन माइलस्टोन, दूसरा है मैरिज माइलस्टोन, तीसरा है education and marriage milestone benefit. तो मतलब तीसरा जो ऑप्शन है वो दोनों का ही एक कॉम्बिनेशन है। इसी के साथ में आप इस प्लान को अगर लेते हैं तो एड ऑन के माध्यम से, जो कि है एनहेंस्ड इंश्योरेंस कवर, आप अपने लाइफ कवर को बढ़ा सकते हैं up to the 200% of your sum assured. अगर आप एनहेंस्ड कवर को लेते हैं, इस एड ऑन को लेते हैं, तो ऐसे में अगर डेथ हो जाती है तो नॉमिनी के पास में दो ऑप्शन रहेंगे, या तो वो एनहेंस्ड कवर को as a lump sum amount ले ले या इंस्टॉलमेंट में ले ले। अगर वो इंस्टॉलमेंट में लेना स्वीकार करता है तो 20% एनहेंस्ड इंश्योरेंस कवर का जो अमाउंट है वो नॉमिनी को मिल जाएगा एज ए लमसम। बाकी 80% जो अमाउंट होगा वो सालाना या मासिक, जैसा कि नॉमिनी चाहेगा उसी के अनुसार 5, 10 या 15 साल के पीरियड के साथ में उसको किस्तों में मिलेगा। जैसा कि आप टेबल स्क्रीन के ऊपर देख ही रहे हैं, 5 साल, 10 साल, 15 साल, ठीक है। अब मान लीजिए 5 साल का पीरियड लिया है और सालाना चाहते हैं तो एनहेंस्ड कवर अगर 10 लाख रुपए का है तो 10 लाख का अट्ठारह दशमलव नौ नौ प्रतिशत जो है उनको सालाना मिल जाएगा। अगर मासिक चाहेंगे तो 1.54% की दर से मिल जाएगा। अगर वही पीरियड 10 साल का लिया होगा तो 10.87% की दर रहेगी सालाना, मासिक के लिए 0.88% की दर रहेगी। 15 साल का अगर पीरियड लेंगे तो 8.24% की दर से सालाना उनको एनहेंस्ड इंश्योरेंस कवर का जो अमाउंट है किस्तों में मिलेगा। मासिक चाहेंगे तो 0.67% की दर से मिलेगा, ठीक है। और इस बेनिफिट के लिए एक्स्ट्रा प्रीमियम आपको पे करना होगा, ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा।
अब बात आती है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। तो तीनों ही ऑप्शन के अंदर जो एंट्री एज लिमिट है नॉर्मली वो है 18 साल से लेके पैंसठ साल, बट अगर एनहेंस इंश्योरेंस कवर को लिया जाता है, एड ऑन को लिया जाता है, तो 18 से 50 साल तक की आयु सीमा यहाँ पे हो जाती है। अधिकतम जो मैच्योरिटी एज की सीमा है वो है 75 साल तक। पॉलिसी टर्म का जो ऑप्शन है यहाँ पे, अगर आप पहला ऑप्शन लेते हैं जो कि है एजुकेशन माइलस्टोन, तो 10 साल से लेकर 29 साल तक आप पॉलिसी टर्म ले सकते हैं। दूसरा ऑप्शन जो कि है मैरिज माइलस्टोन, उसमें 8 साल से लेके 32 साल। और तीसरा जो ऑप्शन है education and marriage milestone benefit, वहाँ पे 11 साल से लेके 32 साल का पॉलिसी टर्म का आपको ऑप्शन मिल जाएगा। अब बात आती है यहाँ पे प्रीमियम पेमेंट टर्म की। तो देखिए, अगर आप पहला ऑप्शन लेते हैं या दूसरा ऑप्शन लेते हैं, पहला ऑप्शन है एजुकेशन माइलस्टोन, दूसरा है मैरिज माइलस्टोन, दोनों में से कोई भी ऑप्शन लेंगे तो मिनिमम जो प्रीमियम पेमेंट टर्म है वो 5 साल का है। थर्ड ऑप्शन अगर आप लेते हैं जो कि है education and marriage milestone benefit, तो जो minimum premium payment term, PPT को प्रीमियम पेमेंट टर्म बोलते हैं, वो है 6 साल। मैक्सिमम प्रीमियम पेमेंट टर्म है सारे ऑप्शन के साथ में 12 साल तक। मिनिमम जो सालाना प्रीमियम आपको पे करना है बेसिक, वो है तीस हज़ार रुपये का। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखनी है कि जो मिनिमम प्रीमियम पे कर रहे हैं वो मिनिमम सम अश्योर्ड के जो ब्रैकेट है उसको फिलफिल करती हो, जो कि है 4 लाख रुपए का। ठीक है, प्लान के अंदर आपको हाई सम अश्योर्ड पे भी रिबेट देखने के लिए मिलता है प्रीमियम पे। तीन बैंड है, band one, band two, band three. Band one में क्या है जी, 4 लाख से लेकर के सात लाख निन्यानवे हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का सम अश्योर्ड है और बैंड 1 पे कोई भी आपको रिबेट देखने के लिए नहीं मिलती है। बैंड 2 में क्या है, 8 लाख से लेकर के ग्यारह लाख निन्यानवे हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये तक का अगर सम अश्योर्ड आप लेते हैं तो बैंड 2 में एक हज़ार रुपये के सम अश्योर्ड पे एक दशमलव पाँच रुपये, राइट, मतलब एक रुपये पचास पैसे रुपये पचास पैसे का आपको छूट मिल जाएगा। अगर आप बैंड 3 लेते हैं, वो कब आएगा बैंड 3 की कैटेगरी में, जब जो सम अश्योर्ड है वो 12 लाख या उससे ज़्यादा का होगा, तो ऐसे में एक हज़ार रुपये के सम अश्योर्ड पे ढाई रुपये की छूट आपको देखने के लिए मिलेगी प्रीमियम पे। वहीं अगर आप थर्ड ऑप्शन लेते हैं एजुकेशन एंड मैरिज माइलस्टोन, तो ऐसे में आपको एक हज़ार रुपये के सम अश्योर्ड पे ढाई रुपये की छूट देखने के लिए मिल जाती है, क्योंकि वहाँ पे ऑटोमेटिकली जो प्रीमियम है वो हाई जाता है। वहाँ पे जो मिनिमम प्रीमियम हो जाता है 32 साल की उम्र पे वो इक्यानवे हज़ार रुपये से ज़्यादा जाएगा, तो वहाँ पे आपको ऑटोमेटिकली बेनिफिट देखने के लिए मिल जाता है। लेकिन मिनिमम सम अश्योर्ड 4 लाख से ज़्यादा होना चाहिए तभी आपको देखने के लिए मिलेगा, मतलब कि जो बैंड 1 का जो ऑप्शन है वो फुलफिल होना चाहिए। अब बेनिफिट की बात करते हैं, एजुकेशन माइलस्टोन आप लेते हैं तो आपके पास में ऑप्शन रहेगा कि 3 साल लगातार आप चाहते हैं गारंटेड बेनिफिट लेना, जिसे आप मनी बैक कहेंगे तो आसान रहेगा समझने में। दूसरा है 6 साल, फिर तीसरा है 9 साल, राइट। मान लो 3 साल का ऑप्शन लिया होगा तो पहली जो दो प्रीमियम आएंगी, मतलब गारंटेड जो किस्त आएगी वो 30% आएगी, तीस तीस प्रतिशत की दर से, और थर्ड जो होगी वो 40% की दर से आएगी। बच्चे की उम्र जब 15 से 21 साल के बीच में हो जाएगी तब ये एजुकेशन माइलस्टोन बेनिफिट आप लेंगे तो ये एक्टिवेट हो जाएगा। ठीक है जी।
और अगर आप छः साल का टर्म लेते हैं एजुकेशन माइलस्टोन ऑप्शन के साथ में, तो जब आपका प्रीमियम पेमेंट टर्म कंप्लीट हो जाएगा और पॉलिसी का जो मैच्योरिटी अगर पास आ रहा होगा, तो ऐसे में आपको छः साल लगातार यहाँ पे मनी बैक देखने के लिए मिलेगा। पहले तीन साल पंद्रह प्रतिशत की दर से, I am sorry, पहले चार साल पंद्रह प्रतिशत की दर से सम अश्योर्ड का, उसके बाद में पच्चीस पच्चीस प्रतिशत की दर से आपको मिलेगा। अगर आप मैरिज माइलस्टोन बेनिफिट लेते हैं तो उसमें सिर्फ आपको मैच्योरिटी पे एक लमसम बेनिफिट मिलता है। नौवें साल का अगर आप पीरियड ले लेते हैं एजुकेशन माइलस्टोन में, तो पहले जो पाँच साल होंगे उसमें आपके बेसिक सम अश्योर्ड का दस प्रतिशत मिलेगा। बाकी छठे साल और सातवें साल पे आपका जो बेसिक सम अश्योर्ड होगा उसका पंद्रह प्रतिशत तक आपको अधिकतम मिल सकता है। उसके बाद आठवें और नौवें साल पे बीस प्रतिशत की दर से आपको रिटर्न देखने के लिए मिल जाएगा। ठीक है जी, तो ये चीज़ आपको देखनी है, अपने हिसाब से प्लान करके आपको यहाँ पे लेना होगा ऑप्शन। थर्ड जो ऑप्शन है education and marriage milestone option, इसमें ये दोनों का ही कॉम्बिनेशन है। जो मैंने आपको एजुकेशन माइलस्टोन पे जो मनी बैक का जो पीरियड बताया वो भी मिलेगा और एक मैच्योरिटी बेनिफिट भी लमसम अमाउंट देखने के लिए मिलेगा। प्लान में आपको लॉयल्टी एडिशन भी मिलता है। अगर आप टाइम पे लगातार पूरा प्रीमियम पे करते हैं, राइट, तो जो आपको गारंटेड जो मनी बैक मिल रहा है वहाँ पे आपको बीस प्रतिशत की दर और एक्स्ट्रा मिल जाएगी आपके सम अश्योर्ड पे। कंफ्यूज मत होइएगा, मैं एंड तक आपको कैलकुलेशन भी करके दिखाऊंगा, तो बस आपको आराम से वीडियो देखना है। बात कर लेते हैं डेथ बेनिफिट की डिटेल पे। तो वहाँ पे आपको क्या मिलता है डेथ बेनिफिट में, नॉमिनी को मिलेगा, वो मिलेगा आपको sum assured on death. Sum assured on death क्या है, जो बेसिक सालाना प्रीमियम है उसका दस गुना या एक सौ पाँच गुना उन सभी प्रीमियम का जो पे की गई है till the date of death. और अगर during the premium payment term अगर डेथ हो जाती है तो प्रीमियम भी वेव्ड ऑफ हो जाएंगी और सम अश्योर्ड जो डेथ बेनिफिट है वो नॉमिनी को मिलेगा, प्लान कंटिन्यू चलेगा और मैच्योरिटी में बेनिफिट भी देखने के लिए मिल जाएंगे। क्योंकि प्रीमियम वे ऑफ होने का मतलब ही यही होता है कि प्लान कंटिन्यू चल रहा है, तभी तो प्रीमियम वे ऑफ मानी जाएंगी। अब मान लीजिए मिस्टर ए की जो उम्र है वो बत्तीस साल की है, पॉलिसी टर्म लिया उन्होंने बीस साल का, प्रीमियम पेमेंट टर्म लिया उन्होंने दस साल का और वो सालाना पचास हज़ार रुपये का प्रीमियम पे कर रहे हैं और उन्होंने मैरिज माइलस्टोन बेनिफिट ऑप्शन लिया है। अब मैंने इनके वेबसाइट पर जाके कैलकुलेट किया था तो जो सम अश्योर्ड मिल रहा है वो पाँच लाख रुपये ही मिल रहा है और पाँच लाख का ही हम यहाँ पे प्रीमियम भी पे करेंगे टोटल, क्योंकि दस साल का हमारा प्रीमियम पेमेंट टर्म है। तो हमने मैरिज माइलस्टोन बेनिफिट ऑप्शन को ऑप्ट किया तो इसमें हमें सिर्फ मैच्योरिटी बेनिफिट मिलता है जो कि मिल जाएगा दस लाख पैंसठ हज़ार रुपये और ये टैक्स फ्री अमाउंट होगा, इस पर कोई टैक्स आपको नहीं लगेगा। अब यहीं पे हम मान लेते हैं मिस्टर ए की जो उम्र है बत्तीस साल की है, पॉलिसी टर्म बीस साल का है, प्रीमियम पेमेंट टर्म दस साल का है, सालाना वो प्रीमियम पचास हज़ार ही पे कर रहे हैं, लेकिन उन्होंने पहला ऑप्शन यहाँ पे ले लिया है एजुकेशन माइलस्टोन बेनिफिट और वो चाहते हैं कि छः साल तक उन्हें लगातार गारंटेड बेनिफिट उनको मिले। तो पाँच साल मतलब कि पाँच लाख का तो उनका हो गया टोटल, उन्होंने प्रीमियम पे कर लिया, तो पाँच लाख का उनको यहाँ पे सम अश्योर्ड मिल गया क्योंकि एनुअलाइज प्रीमियम का टेन टाइम्स हो गया। और जब बावन साल की उम्र हो जाएगी, मतलब जब मेचोरिटी आएगी, तो दो लाख ग्यारह हज़ार रुपये उनको मेचोरिटी बेनिफिट के रूप में मिल जाएंगे। अब मेचोरिटी बेनिफिट इस प्लान में अश्योर्ड बेनिफिट है, ठीक है। अब ये अश्योर्ड बेनिफिट जो है आपको एजुकेशन माइलस्टोन पे तभी पता चलेगा जब आप कैलकुलेशन खुद करते हैं वेबसाइट पे जाके, क्योंकि डॉक्यूमेंट में भी हमें यही देखने के लिए मिलता है कि मेचोरिटी बेनिफिट है, अश्योर्ड बेनिफिट। अब ये जो छः साल का जो हमें मनी बैक देखने के लिए मिलेगा लगातार, ये शुरू होगा प्रीमियम पेमेंट टर्म जब कंप्लीट हो जाएंगी उसके बाद में जब मेचोरिटी आने वाली कम होगी तब, ठीक है। जैसे छः साल हमें ये लगातार मिल रहा है, अब इसमें हमें लॉयल्टी एडिशन भी मिल रहा है क्योंकि हमने लगातार सारी प्रीमियम हमने पे कर दी है और एनुअल इनकम जो बेनिफिट है वो भी हमें मिल रहा है। तो पहले जो चार साल है लगातार मिलेगा एक लाख उनतालीस हज़ार रुपये हर साल, ठीक है। मतलब पहले चार साल का मतलब है कि वो पीरियड जो हमने मनी बैक बेनिफिट के लिए चूज़ किया है वो उस पीरियड की बात कर रहा हूँ। एंड में दो लाख बत्तीस हज़ार रुपये जो पाँचवा साल है, फिर छठे साल पे भी दो लाख बत्तीस हज़ार रुपये मिलेंगे। इस तरीके से जोड़ आप लेना, ठीक है जी, तो आपको टोटल अमाउंट यहाँ पे पता लग जाएगा। अब मान लेते हैं कि बत्तीस साल की उम्र है, पॉलिसी टर्म ले लिया है तीस साल का मिस्टर एम ने, ठीक है, और पीपीटी है दस साल का और सालाना एक लाख रुपए का प्रीमियम हम यहाँ पे पे कर रहे हैं। और थर्ड ऑप्शन हमने ले लिया यहाँ पे एजुकेशन एंड मैरिज माइलस्टोन। अब एजुकेशन माइलस्टोन बेनिफिट में हमने पीरियड ले लिया नौ साल, मतलब नौ साल हमें यहाँ पे क्या मिलेगा, मनी बैक मिलेगा। और वेटिंग पीरियड हमारा यहाँ पे आ गया चार साल, मतलब प्रीमियम पेमेंट टर्म के चार साल बाद हमारा यहाँ पे मनी बैक स्टार्ट होगा। तो सम अश्योर्ड हमारा कितना हो जाएगा, एक लाख में दस का गुणा करेंगे दस लाख रुपए का हमारा सम अश्योर्ड हो जाएगा और दस लाख का ही हमारा टोटल प्रीमियम जाएगा दस साल के अंदर, क्योंकि सालाना एक लाख रुपए का हम प्रीमियम पे कर रहे हैं। और इस एज के साथ अगर आप इसी ऑप्शन को चूज़ करेंगे इसी तरीके से तो इक्यानवे हज़ार से ज़्यादा प्रीमियम पे करेंगे तभी ऑप्शन मिल पाएगा, इधर नहीं। तो दस लाख का सम अश्योर्ड दस लाख प्रीमियम पे करा, बासठ साल की एज जब हो जाएगी, मेचोरिटी आ जाएगी, तो ग्यारह लाख चालीस हज़ार रुपये ये मैरिज अश्योर्ड बेनिफिट के रूप में मिल जाएंगे गारंटेड, क्योंकि दोनों ही ऑप्शन जो है ऑप्शन नंबर वन और ऑप्शन नंबर टू का कॉम्बिनेशन है ऑप्शन नंबर थ्री, ठीक है, जो है एजुकेशन एंड मैरिज माइलस्टोन। तो premium payment term plus deferred जो हमने चार साल का वेटिंग पीरियड लिया वो कंप्लीट हमारा हो गया। लॉयल्टी एडिशन के साथ में हमें यहाँ पे जो मैनी मनी बैक जो देखने के लिए मिलेगा वो नौ साल के लिए मिलेगा, क्योंकि मनी बैक का जो हमारा पीरियड पीरियड हमने लिया है वो नौ साल का लिया है। तो पहले पाँच साल मिलेगा हमें एक लाख सैंतीस हज़ार रुपये की दर से, ठीक है। फिर जो हमारा छठा साल और सातवां साल आएगा वो हमें मिलेगा दो लाख पाँच, मतलब दो दशमलव पाँच होते समझ लीजिए आप, दो लाख पाँच हज़ार रुपये हमें मिल जाएगा। फिर हमारा जो आठवां और नौवां साल आएगा वो मिलेगा दो लाख चौहत्तर हज़ार रुपये की दर से हमें ये टोटल देखने के लिए मिलेगा, ठीक है।
अब ये मैंने इनकी वेबसाइट का यूज़ इसलिए करा क्योंकि किसी ने कहा था पिछली एक वीडियो पे कि आप बता रहे हो हम कैसे विश्वास कर ले। मैं कहता हूँ भाई मेरा विश्वास मत करो, आप कंपनी की जो वेबसाइट है जो वो गारंटीड वहाँ पे लिख के दे रही है उसका तो कर लो, ठीक है। तो इस वजह से हमने उनका कैलकुलेटर यहाँ पे यूज़ किया। दो साल लगातार पॉलिसी को चला लेंगे तो सरेंडर कर पाएंगे। तीस प्रतिशत मिलता है मिनिमम, अधिकतम नब्बे प्रतिशत तक मिल पाता है। डिपेंड करता है कि कितने साल बाद आप सरेंडर कर रहे हैं। इसका पूरा चार्ट आपको Telegram चैनल पे मिल जाएगा। पिचासी प्रतिशत सरेंडर वैल्यू का, इससे ज़्यादा आप लोन नहीं ले पाएंगे। फ्री लुकअप पीरियड पंद्रह दिन का डायरेक्ट बाय करने पे, इनडायरेक्ट बाय करने पे तीस दिन का है। ग्रेस पीरियड है पंद्रह दिन का। मोड ऑफ पीरियड अगर आपने लिया हुआ है मंथली, मतलब मोड ऑफ प्रीमियम जो है मंथली है तो पंद्रह दिन का ग्रेस पीरियड है, आइदर तीस दिन का है। रिवाइवल पीरियड आपको मिलता है पाँच साल का। अब अगर आप चाहते हैं इसका पूरा पीडीएफ तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया, वहां से भी डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं, वरना Telegram चैनल पे भी आपको मैं शेयर कर दूंगा। आपने सवाल पूछा और वीडियो।